जी हाँ फ्रेंड्स, देखिए एक और कमाल उत्तराखंड सरकार का। सीपीयू के इंटरव्यू व होम गार्ड की भर्ती टाल दी गई है। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, सीपीयू और होम गार्ड की भर्ती ऑलरेडी इन्होंने टाल दी है। तो आपको ऐसे पता है कि यहाँ पर भर्तियाँ पहले अखबारों में आती हैं, बड़ी मुश्किल से अगर धरातल पर उतर जाती हैं तो उसके बाद टल ही जाती हैं। तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि उत्तराखंड में कोविड की महारी, महामारी की वजह से जहाँ सीपीयू के इंटरव्यू निरस्त कर दिए गए हैं, वहीं होमगार्ड की ट्रेनिंग और करीब 400 पदों पर होने वाली भर्ती को भी टाल दिया गया है। चार मैदानी जिलों में सीपीयू के लिए 7 सितंबर को या, यातायात मुख्यालय में इंटरव्यू होने थे, वहीं जहां पर 300 पुलिस वालों ने आवेदन किए थे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये जो आ, आ, आप देख रहे हैं कि बड़ी मुश्किल से तो यार <clears throat> भर्तियां निकलती थीं, भले वो पेपरों में ही निकलती थीं, लेकिन यहाँ पर फ़िलहाल ये न्यूज़ निकल के आ रही है कि उत्तराखंड में जितने भी जो होमगार्ड की भर्तियाँ थीं उनको टाल दिया गया है। इसके अलावा फ्रेंड्स दूसरी न्यूज़ यही है आपके पास, और मैं होमगार्ड से रिलेटेड न्यूज़ लेके आया हूँ कि चार धाम यात्रा से लेकर ट्रैफिक संचालन तक के अहम भूमिका जो भूमिका निभाते हैं होमगार्ड की जो नई भर्ती दो वर्षों से निलंबित थी और उनके मानदेय को बढ़ोतरी को लेकर काफ़ी मसला हो रहा था। दरअसल 2018 में होमगार्ड के मुख्यालय में जो होमगार्डों की संख्या थी उसको बढ़ाकर छः हज़ार चार सौ ग्यारह से बढ़ाकर दस हज़ार करने को भी लेकर आना ऐलान हुआ था। लेकिन और ये कहा गया था कि इसके आ, मकसद चार धाम यात्रा, कुंभ, अर्धकुंभ के समय होने वाली चुनाव को लेकर और उसके अलावा जिला जो स्तरों पर जो ट्रैफिक के सुधार को लेकर ये सब होने वाली थी। लेकिन भर्ती की प्रक्रिया आगे बढ़ पाती इससे पहले ही हाईकोर्ट के निर्देशों पर इसके मानदेय न्यूनतम अठारह हज़ार रुपया करना पड़ा। वित्तीय भार को देखते हुए प्रदेश सरकार ने नई भर्ती पर कदम पीछे हटा लिए हैं। तो यार ये सब चीज़ें हैं। पहले आपने देखा सीपीयू का भर्ती जो इंटरव्यू था उसको कैंसिल कर दिया। उसके बाद वहाँ पर देखा कि होमगार्ड के जो इंटरव्यू थे और जो ट्रेनिंग थी उसको भी कैंसिल कर दिया गया। उसका सबसे बड़ा रीज़न है आ, कि हाई कोर्ट ने जो इसकी जो मानदेय थी उसको बढ़ाकर एटीन थाउजेंड कर दिया गया था। तो मेन रीज़न ये है कि इसको कैंसिल कर दिया। कोविड तो एक बहाना है, क्योंकि आपको पता है कोविड की वजह से बाकी चीज़ें तो स्टॉप नहीं हो रही हैं, सब चीज़ें तो चली रही हैं, लेकिन उत्तराखंड सरकार यहाँ पर क्या किया जा सकता है यार। तो इसके लिए आप यूथ हैं तो आपसे ये हमारा रिक्वेस्ट है कि आप Twitter पे जाएं, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करें, जैसे इसमें हाइप चल रही हुई है, हैशटैग का इस्तेमाल करें और इस तरह की जो घटनाएं हो रही हैं इनको, इनके खिलाफ, सरकार के खिलाफ हमें आवाज़ उठाना चाहिए। बाकी यार अगर कोई डाउट हो इस वीडियो से रिलेटेड तो मुझे Instagram और Twitter पर टैग कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.